तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ Sea Beach Theme Cake और इस केक में मैंने सेमी फॉन्डेंट का काम भी किया है और इस केक को पूरा देखना स्किप बिल्कुल भी मत करना क्योंकि इस वीडियो में मैंने आपके साथ बहुत सारा टिप्स एंड ट्रिक्स भी शेयर किया है। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर स्पॉन्ज बना लिया है और ये स्पॉन्ज है एक पाउंड का और इसका फ्लेवर था रसमलाई। और इस स्पॉन्ज का रेसिपी मैंने ऑलरेडी आपके साथ शेयर की हुई है। अगर आपने अभी तक मेरी वो वीडियो नहीं देखा है तो मेरे प्रीवियस वीडियो में जाके वो वीडियो आप ज़रूर चेकआउट कर सकते हो। और इस स्पॉन्ज का रेसिपी मैंने इस वीडियो में इंक्लूड इसीलिए नहीं किया है क्योंकि ये वीडियो ऑलरेडी लंबा है, इसीलिए इसका जो रेसिपी है ये मैं अलग से पोस्ट करूंगी और पहले से भी अपलोडेड की हुई है। और आज इस केक में मैंने ना तो रसमलाई का क्रस्ट यूज़ किया है और ना तो रसमलाई। और आज का जो केक है, मतलब जिन्होंने मुझे ऑर्डर किया है उनके पापा के बर्थडे के लिए ये केक है। तो उन्होंने बोला कि कुछ थीम के ऊपर केक बना दीजिएगा। तो मैंने पूछा कि कौन सी थीम के ऊपर आपको चाहिए आप बताइए, मैं कोशिश करूंगी। तो उन्होंने बोला कि कुछ सी बीच थीम के ऊपर आप केक बना दीजिएगा। तो मैं तो <laughs> सोच में पड़ गई, भाई कैसा सी बीच थीम केक बनाऊंगी, वो भी एक पाउंड के अंदर। तो उन्होंने एक प्रेफरेंस पिक भेजा था मुझे, तो बस मैंने फॉलो करके ये केक बनाई है। और उन्होंने बोला था कि थोड़ा सेमी फॉन्डेंट का वर्क भी कर दीजिएगा तो अच्छा लगेगा देखने में। अगर आपके पास फॉन्डेंट अवेलेबल नहीं है तो आप यहाँ पर वाइट चॉकलेट यूज़ करके भी आप बना सकते हो। तो सबसे पहले मैंने केक को बहुत ही अच्छे से क्रम कोटिंग कर लिया था। उसके बाद मैंने यहाँ पर थोड़ा ऑरेंज और ब्राउन कलर मिक्स करके ये कलर मैंने क्रिएट किया है और इस कलर की मदद से मैं केक को अच्छे से आइसिंग कर रही हूँ। और मुझे पता नहीं है इस कलर को क्या कहते हैं, अगर आपको पता है मुझे कमेंट पे ज़रूर बताना। और मुझसे जितना हो सका मैंने केक को उतना क्लीन करने की कोशिश किया है। तो ये ऑर्डर था एक पाउंड का, लेकिन ये केक बनाते बनाते करीबन डेढ़ पाउंड का हो गया था और इसका प्राइस मैंने फाइव फिफ्टी लिया है। सेमी फॉन्डेंट का स्टार्टिंग ही मेरे पास सिक्स हंड्रेड से है। जैसे कि आज मैंने यहाँ पर कुछ भी क्रस्ट वगैरह यूज़ नहीं किया है, इसीलिए मैंने पैसा थोड़ा कम लिया है। और इस केक में सबसे इम्पॉर्टेंट स्टेप है शेडिंग क्रीम। लाइक मैंने यहाँ पर स्काई कलर यूज़ करके ये थ्री शेड्स बनाया है। सबसे जो पहला है वो बहुत ही लाइट है, सिर्फ एक बूंद डाला है। और जो दूसरी है वो उसको मैंने थोड़ा सा डार्क किया है। जो तीसरी है उसको मैंने बहुत ही ज़्यादा डार्क कलर किया है। जैसे कि मैं आपको स्क्रीन में दिखा रही हूँ कि सबसे पहले मैंने जो सबसे लाइट वाला कलर है वो मैंने अच्छे से स्प्रेड किया है एक पैलेट नाइफ के मदद से। तो सबसे पहले हम लोगों को जो सबसे लाइट कलर है उसको बहुत ही अच्छे से स्प्रेड कर लेना है। और उसके पहले जो मैंने बताना भूल गई कि एक नाइफ़ के मदद से मैंने अच्छे से एक लाइन ड्रॉ कर लिया था, मतलब पार्टीशन कर लिया था कि एक पार्ट में मुझे सी बनाना है और दूसरे पार्ट में मुझे कुछ जो बीच है वो मुझे बनाना है। और ये केक इतना ज़्यादा छोटा है कि भाई मैं तो सोच रही थी कि मैं कैसे बीच बनाऊंगी, उसके ऊपर मुझे सेमी फॉन्डेंट का काम भी करना है। ये जो केक है ये शायद दो पाउंड या फिर तीन पाउंड का होता तो मैं और भी अच्छे से बनाने की कोशिश करती। तो सबसे पहले जैसे कि मैंने एकदम लाइट कलर को अच्छे से स्प्रेड किया था, उसके बाद मैंने यहाँ पर जो मीडियम शेड का कलर है उसको मैंने स्प्रेड किया और एकदम लास्ट में मैंने जो सबसे डार्क कलर मैंने बनाई थी उसको मैंने अच्छे से स्प्रेड किया है। और इन तीनों को बहुत ही हल्के हाथों में आपको मतलब स्मज करते जाना है, मिक्स नहीं करना है, सिर्फ स्मज करना है। पता नहीं मैं अच्छे से आपको समझा पा रही हूँ या फिर नहीं, लेकिन आपको मैंने बहुत ही अच्छे से स्क्रीन में दिखाया है। बस अगर आपको ये सी बीच थीम केक बनाना है तो मेरी जो मैंने जो स्टेप दिखाई है वो स्टेप बाय स्टेप आप करते रहना, तो देखना बहुत ही इजीली बहुत ही अच्छा एक सी बीच थीम का केक बन जाएगा। और इस केक के बॉर्डर में मैंने जो डार्क कलर है वही मैंने अच्छे से स्प्रेड किया है। आप चाहो तो यहाँ पर जो मीडियम सेट का है वो भी आप लगा सकते हो। और इससे पहले भी मैंने आपके साथ दो तीन सी बीच के ऊपर केक का डेकोरेशन शेयर किया है जो बहुत ही इजी है। मैंने वाइट चॉकलेट यूज़ करके भी डेकोरेशन किया है। अगर आप इंटरेस्टेड हो तो मेरी प्रीवियस वीडियो में जाके वो वीडियोस भी आप चेकआउट कर सकते हो। तो दूसरी तरफ मैंने यहाँ पर एक छोटे से पाइपिंग बैग के अंदर नॉर्मल व्हिपिंग क्रीम को भर लिया है और कुछ इस टाइप का एक लाइन ड्रॉ कर रही हूँ, वेवी टाइप का एक लाइन। और ये जो है ना, मतलब ये जो स्टेप है ये मुझे बहुत अच्छा लग रहा था। लाइक मैं सोच रही थी कि मैं तो खेल रही हूँ केक के साथ, इतना अच्छा लग रहा था मुझे वेवी टाइप का बनाना। और ये स्टेप करने के बाद आपको फील होगा कि भाई ये केक बना रही हूँ या फिर समुद्र बना रही हूँ, <laughs> मतलब बहुत अच्छा लग रहा था देखने में। और ये बनाने के बाद ये केक और भी ज़्यादा रियलिस्टिक मतलब थ्री डी टाइप का लग रहा था। और एक छोटू सा पैलेट नाइफ की मदद से मैं कुछ इस टाइप का लाइन ड्रॉ कर रही हूँ, मतलब थोड़ा सा स्मज करने की कोशिश कर रही हूँ। और ये बहुत ही इम्पोर्टेंट एक स्टेप है, बहुत ही सावधानी से बहुत ही धीरे धीरे आपको करना पड़ेगा। और पता नहीं इस वीडियो में कितना ज़्यादा ये रियलिस्टिक लग रहा है, मतलब ये मैंने मेरे भैया के फ़ोन से शूट किया इसीलिए डिटेलिंग ज़्यादा अच्छा नहीं दिख रहा है, लेकिन ओरिजिनली ना बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लग रहा था। मतलब जो थ्री सेट्स मैंने इस केक में यूज़ किया है वो बहुत ही क्लियरली विजिबल हो रहा था और बहुत ही खूबसूरत लग रहा था। और दूसरी तरफ सैंड बनाने के लिए मैंने यहाँ पर चार बिस्किट्स को बहुत ही अच्छे से ग्राइंड कर लिया है और एकदम लग रहा था कि भाई ये तो सैंड है, मतलब ओरिजिनली सैंड लग रहा था। और बहुत ही अब सावधानी से आपको ये अच्छे से स्प्रेड करना पड़ेगा। और एक जो छोटा सा पैलेट नाइफ था जिसकी मदद से मैंने वेवी टाइप का बनाई थी, उसी की मदद से मैंने इस सैंड को बहुत ही अच्छे से बहुत ही सावधानी से स्प्रेड किया है, जैसे कि आप स्क्रीन में देख सकते हो। और ये केक कंप्लीट करने में मुझे डेढ़ घंटा लग गया था, मतलब बहुत ज़्यादा टाइम, इतना ज़्यादा टाइम नहीं लगता है मुझे जनरली। तो दूसरी तरफ मुझे यहाँ पर करना है सेमी फॉन्डेंट का काम। उसके लिए मैंने यहाँ पर वाइट फॉन्डेंट ले लिया है और वाइट फॉन्डेंट के साथ मैंने यहाँ पर थोड़ा येलो जेल कलर मिक्स किया है, क्योंकि अभी मेरे पास येलो फॉन्डेंट अवेलेबल नहीं है इसीलिए। और फॉन्डेंट के साथ अगर आपको कलर मिक्स करना है तो कभी भी वाटर बेस्ड कलर मत यूज़ कीजिएगा। अगर आपको यूज़ करना ही है तो आपको जेल कलर ही यूज़ करना है, नहीं तो जो फॉन्डेंट है वो पिघल जाएगा, क्योंकि फॉन्डेंट चीनी मतलब शुगर से बनता है। तो सबसे पहले मुझे एक मैट बनाना है और मैट बहुत ही छोटा सा बनाऊंगी क्योंकि केक के ऊपर ज़्यादा स्पेस नहीं है।
और अगर आपको सेमी फॉन्डेंट के ऊपर और भी ट्यूटोरियल चाहिए तो मुझे कमेंट पे ज़रूर बताना, मैं आगे कोशिश करूँगी कि आपके साथ मतलब और भी फॉन्डेंट के वर्क या फिर ट्यूटोरियल शेयर करूँ। और आज का जो सेमी फॉन्डेंट का काम है वो मैंने बहुत ही इजीली आपके साथ शेयर किया। अगर आप एकदम बिगनर्स हो तो भी आप आराम से ये सेमी फॉन्डेंट का काम कर पाओगे। और नेक्स्ट मैंने यहाँ पर एक रेड कलर मार्कर के मदद से कुछ इस टाइप का लंबा लंबा लाइन ड्रॉ कर लिया है ताकि जो मैट का लुक है वो मैं थोड़ा रियलिस्टिक कर पाऊँ। और नेक्स्ट मुझे यहाँ पर चप्पल बनाना है, तो चप्पल बनाने के लिए मैंने रेड कलर का फॉन्डेंट लिया है और उसके मदद से कुछ इस टाइप का मैंने चप्पल बना लिया है। और ये बनाना बहुत ही ज़्यादा मतलब आज का जो सेमी फॉन्डेंट का काम है वो बहुत ही ज़्यादा इजी है। और दूसरे तरफ मैंने ये पर ले लिया है सी सेल का एक मोल्ड और ये एक सिलिकॉन मोल्ड है, ये आपको इजीली अमेज़न या फिर फ्लिपकार्ट से मिल जाएगा। और कुछ इस टाइप से मैंने यहाँ पर बहुत सारा चीज़ें बना लिया है जैसे कि आप स्क्रीन में देख सकते हो। और ये बनाना बहुत ही ज़्यादा ईजी है। मैंने एकदम से वाइट रखा है, आप चाहो तो यहाँ पर थोड़ा सिल्वर डस्ट कलर भी आप डस्ट कर सकते हो, वो भी अच्छा लगेगा। और ये जो स्नेल टाइप का है ये बहुत ही ज़्यादा रियलिस्टिक लग रहा था, मतलब ये जो मोल्ड है ये बहुत ही काम का चीज़ है। और एक एक करके मैं सारे सेमी फॉन्डेंट का काम मैं अच्छे से लगा रही हूँ, लेकिन सारा तो नहीं लगा पाई क्योंकि ज़्यादा स्पेस नहीं था केक के ऊपर। और थोड़ा सा व्हिपिंग क्रीम की मदद से चप्पल के ऊपर कुछ इस टाइप का मैंने मैंने लाइन ड्रॉ कर लिया ताकि ये जो चप्पल है ये थोड़ा रियलिस्टिक लगे। और दूसरी तरफ मैंने यहाँ पर बिस्किट्स के मतलब जो बिस्किट्स का चूड़ा मैंने बनाई थी उसके साथ ग्रीन जेल कलर मिक्स करके कुछ इस टाइप का मैंने बना लिया है। और ऑफ स्क्रीन मैंने यहाँ पर मॉकटेल का अम्ब्रेला भी बनाया है और ये बनाना बहुत ही ज़्यादा ईजी है। अगर आपको बनाना नहीं आता है तो आप यूट्यूब में सर्च करना मॉकटेल अम्ब्रेला, तो बहुत ज़्यादा ट्यूटोरियल आपको मिल जाएगा। और इस थीम में अगर आप अम्ब्रेला ऐड नहीं करोगे ना तो केक उतना ज़्यादा खिलेगा नहीं, मतलब उतना ज़्यादा अच्छा नहीं लगेगा। और आप लोग मुझे कमेंट करते हो, मतलब जानना चाहते हो कि मैं फॉन्डेंट के ऊपर नेम कैसे लिखती हूँ, तो उसका जो वीडियो है वो मैंने अलग से पोस्ट नहीं किया है, इस वीडियो में ही इंक्लूड कर दिया है। तो जैसे कि आप देख सकते हो मैंने वाइट फॉन्डेंट को एक डिटेलिंग नाइफ के मदद से कुछ इस टाइप में कट कर लिया हो। जैसे कि आज मैंने यहाँ पर वाइट फॉन्डेंट के ऊपर नेम लिखा है, आप चाहो तो अपने पसंद के अकॉर्डिंग कोई भी कलर का फॉन्डेंट के ऊपर आप नेम लिख सकते हो। तो आज का वीडियो आपको कैसा लगा ये मुझे कमेंट पे ज़रूर बताना और अगर पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर करके जाना। और अगर आपने अभी तक कुछ इस टाइप का यूनिक केक का डेकोरेशन ट्राई नहीं किया है तो घर में ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपके लिए मतलब खुद के लिए, कस्टमर के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है कुछ यूनिक टाइप का थीम केक। और इसके बाद आप कौन सी टॉपिक के ऊपर वीडियोस देखना पसंद करेंगे ये मुझे कमेंट पे ज़रूर बताना। मैं आगे कोशिश करूँगी कि आपके टॉपिक के ऊपर वीडियोस बनाने की। और आप यहाँ पर जो लिखना चाहते हो वो आप लिख सकते हो, जैसे मैं जैसे कि मैंने यहाँ पर हैप्पी बर्थडे बाबा लिखा है, जैसे कि उन्होंने बोला था लिखने के लिए। तो आप देख सकते हो कितना ज़्यादा ब्यूटीफुल लग रहा है।
और इसको मैंने केक के साइड में लगा दिया है, चिपकाने की कोई ज़रूरत नहीं है, ये ऐसे ही क्रीम के साथ अच्छे से चिपक जाता है जैसे कि आप स्क्रीन में देख सकते हो। और एकदम लास्ट में मैंने यहाँ पर कुछ स्प्रिंकल की मदद से थोड़ा बहुत और डेकोरेशंस किया है ताकि ये जो Sea Beach Theme Cake है ये और भी ज़्यादा सुंदर लगे। और मैंने यहाँ पर कुछ मोती टाइप का एकदम वाइट कलर का मल्टी कलर, मल्टी कलर नहीं सॉरी मल्टी साइज का मैंने स्प्रिंकल लिया है। तो फाइनली मेरा केक का डेकोरेशन बिल्कुल कंप्लीट है। आपको कैसा लगा ये केक का डेकोरेशन ये मुझे कमेंट पे ज़रूर बताना, और अगर पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर करके जाना। तो चलो मिलते हैं अगले वीडियोस में कुछ नए डेकोरेशन के साथ और बहुत सारा टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ। अभी के लिए बाय बाय।